दोस्तों, यदि आपका खाता बैंक ऑफ बड़ौदा में है और आप बैंक ऑफ बड़ौदा के mobile banking B O B world application का यूज करते हैं तो ये video आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि आज की इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि B O B world application में U P I I D कैसे क्रिएट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने मोबाइल के अंदर B O B world application को ओपन कर लेंगे। उसके बाद एम पिन डालकर लॉगिन हो जाएंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं यहाँ पर B O B world application में लॉगिन हो चुका हूँ। यह है मेरा अकाउंट नंबर। अभी हमें यहाँ पर B O B world application में U P I I D create करना है। तो इसके लिए यहाँ नीचे के डैशबोर्ड में कुछ ऑप्शन मिलते हैं, जिनमें से यहाँ दूसरे नंबर पे है यू पी आई। तो हम इस यू पी आई पे क्लिक करेंगे। यदि आपके मोबाइल के अंदर दो सिम कार्ड लगे हैं तो दोनों सिम कार्ड यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो इन दोनों सिम कार्ड में से आपको उस सिम कार्ड को सिलेक्ट करना है जो सिम कार्ड आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है। मेरे बैंक अकाउंट में ये पहला वाला सिम कार्ड लिंक है, तो मैं इस पहले वाले सिम कार्ड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ नीचे में आपके बैंक अकाउंट में जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे शो होगा। तो आप एक बार कंफर्म कर लीजिए कि आपका यही मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ रजिस्टर है। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर से आपके बैंक में वेरिफिकेशन के लिए एक एस एम एस सेंड किया जाएगा। जब तक एस एम एस वेरीफाई नहीं होता है तब तक आपको वेट करना है। यहाँ पे टेक्निकल एरर आ गया है, ओके करते हैं, दोबारा से हम सबमिट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारे बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर शो हो रहा है, जिसके नाम से बैंक अकाउंट है उसका नाम यहाँ पे डाल देना है। सबसे नीचे लिखा है नेक्स्ट, तो यहाँ से हम नेक्स्ट कर देंगे। अब देखिए यहाँ लिखा है बैंक नेम, तो हम इस बैंक नेम पे क्लिक करेंगे तो हमारा अकाउंट नंबर जिस भी बैंक में होगा उस बैंक का नाम यहाँ पे शो हो जाएगा। तो अपने बैंक के नाम को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। अब देखिए जैसे हमने बैंक नाम को सिलेक्ट किया तो यहाँ नीचे में कुछ ऑप्शन खुल गए हैं। यहाँ फर्स्ट में लिखा है सेलेक्ट अकाउंट, उसके नीचे में एक चौकोर बॉक्स है, इसमें हमें चेक मार्क कर देना है। यहाँ पे हमें U P I I D select करने के लिए बोल रहा है और नीचे में कुछ सजेशन दे रहा है। हम चाहें तो इसमें से भी किसी U P I I D को सिलेक्ट कर सकते हैं और या फिर अपनी मनपसंद से यहाँ पे कोई भी U P I I D डाल सकते हैं। देखिए हमने यहाँ पर U P I I D select कर लिया है और इस चौकोर बॉक्स में टिक मार्क कर दिया है। सबसे नीचे लिखा है यहाँ पे नेक्स्ट, तो यहाँ से आप नेक्स्ट कर देंगे।
यहाँ पे कुछ परमिशन मांग रहा है, इसको हम अलाउ कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमें एक मेल आईडी देना है। यहाँ से हमें एक सिक्योरिटी क्वेश्चन लेना है और उसका आंसर यहाँ नीचे डालना है। तो इस डाउन एरो पर क्लिक करेंगे। इन सिक्योरिटी क्वेश्चन में से आप किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं इस तीसरे वाले को ले लेता हूँ, what is your favourite colour. इसका आंसर मैं नीचे में डालता हूँ रेड। उसके बाद यहाँ नीचे में इसका टर्म्स एंड कंडीशन है, इस चौकोर बॉक्स में क्लिक करके एक्सेप्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ सबसे नीचे लिखा है सबमिट, तो हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे। देखिए यहाँ लिखा आ गया congratulations your U P I registration is successful, और इसका मैसेज हमारे मोबाइल नंबर पे आ गया है। अब चलिए ओके पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर हमारा U P I I D number show हो गया है। देखिए ये हमारा U P I I D number, और इस U P I I D में जितने भी फीचर्स हैं वो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गए हैं। यदि आपको इन फीचर्स के बारे में पूरा विस्तार से जानना है तो मेरे इस video के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि U P I I D के अंदर जितने भी फीचर्स हैं, यानी U P I I D से कैसे पेमेंट करते हैं, कैसे रिसीव करते हैं, क्यू आर कोड से कैसे पेमेंट करते हैं, ये सब के बारे में मैं आगे आने वाले video में आप लोगों को बता दूंगा। अब चलिए एक बार हम बैक करते हैं, फिर से हम लॉगिन कर लेंगे। तो यहाँ पर हम दोबारा से लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ जो नीचे लिखा है यूपीआई, यदि हम इस पर क्लिक करेंगे तो पहले यहाँ पर यूपीआई आईडी में registration करने के लिए बोल रहा था, लेकिन अभी देखिए फिर से सेम वही ऑप्शन आ गया है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोग भी bob world application में U P I I D create कर सकते हैं। तो ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर video पसंद आया हो तो video को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और ज्ञान वाले video में, तब तक के लिए thank you दोस्तों।